विल्कावें फ्रेंट्स उमरे यूटूब चैनल आर्केनरसिंग एकेडमी में फ्रेंट्स बहुती मात्पूर्ण कोश्चन है जो कि आने वाली सभी परिश्चाओं के लिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तो फ्रेंट्स विल्कुली वीडियो को इसकी इपना करें और पू एक रोगी गहरे और साथ से ग्रस्त है उसमें क्या लच्षाड दिखाए देंगे बताएं आपके स्क्रीन पर रहें पहले अच्छे से कोश्चन को पढ़ने उसके बाद या अंसर दें फ्रेंट्स इतनी भी कोश्चन है सभी साइकोलोजी और मेंटल हेल्थ से एकागरता में कमी कोश्चन कह रहा है कि एक रोगी गहरे और साथ से ग्रस्त है उसमें क्याल अच्छाड दिखाए देंगे तो आप संसिया पर आपका राइट होगा लॉस आप कांसेंट्रेशन एकागरता में कमी ठीक है तो यहां पर हम एक्स्प्लेइन देखते हैं कि और अच्छ और और साथ या फिर डेप्रेस्टन एक मनोवरति विकार रहे और साथ या च्राइक्क और मानोव्रति आ जाता है जब loss of concentration की कमी होती है तो यह सारी प्रब्लमें हो जाती है तो चलिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं दो नम्मर कोशन आपके स्क्रीन पर पढ़ें कोशन को चैसे which type of hallucination is more common in delirium dementia किस प्रकार के मती ब्रह्म में प्रलाप पागलपन ज्यादा सामान ने बताएं क्या होगा इसका राड़ांसर किस प्रकार के मती ब्रह्म में प्रलाप पागलपन ज्यादा सामान ने लच्छाडएं बताएं गिस करें पर कोशन को पहले अच्छ़ से तो देखें आप पर आपसं एयर्आ आपकह राइट होगा विजुल है одном ड्रश मति भ्रह्म विश टायप आप हैलूसिनेस्ट्रम इस और वील्लिय kilow अंधिलेऊ है द्रश से मति भ्रह्म अब यहां पर हम एक्स्प्लेन देख लेते हैं कि द्रसे मती भ्रह्म जिसे कायत है विज्वल हैलुसिनेशन सबसे सामाननी मती भ्रह्म होता है मती ब्रह्म समस्या आश्वास्त अत्वा विक्रती बुद्धी के कारण समुष्ट जो स्वरी आपे बुद्धी ब्रह्म के कारण मनुष्य को अक्सर ब्रह्म होने लगता है मती भ्रह्म समस्या आस्वास्त अत्वा विक्रती बुद्धी के कारण मनुस्य को अक्सर क्या होता है भ्रह्म होने लगता है जब ऐसे मनुस्य को कई आस्वास्तिक द्रश से दिखाई देने लगते हैं जो उसे द्रश से मती भ्रह्म का जाता है जब ऐसे मनुश्री को कई आवास्तविक जिसका कोई अस्तित्थी नहीं है वास्तों में वो चीज है नहीं है द्रस से देखाई देने लगते हैं तो उसे क्या होता है द्रस से मतिब्रह्म कहा जाता है चलिए नेक्ट कोशन देखते हैं आपे कोशन नमबर ती ने आपकी स्क्रीन पर पढ़े कोशन को डिलेरियम डिलेरियम ट्रेमार्स इज विड्रो सिम्टम्स ओफ प्रलाप कमपन इनमें से किस ड्रक की निरलिप्तता लच्छड़े बताएं क्या होगा इसका राइड आंसर गेस करें पढ़े कोशन को पहले चैसे डि किन देटर्य हो सेन देंगे अपका निद्रहू सदियां है हीरो ही नहीं बट आपको बताना है आपके एक ही ड्रेक्श है में क्या होगा राइट प्रलाप कमपन डिलेरियम ट्रेमर्स सराब छोड़ने के करण होने वाला एक विकार है प्रलाब जो कमपन है जिसे डिलेरियम ट्रेमर्स का जाता है ठीक है सराब छोड़ने के करण होने वाला एक प्रकार का डिसॉडर है प्रलाब कमपन में व्यक्ति के दिल की जो धड़कन होती है वो सामान बिदाने हो जाती है और उसे पसीना आने लगता है प्रलाफ कंपन कभी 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 वेक्ति को मौत तक भी ले जा सकता है यह kभी कभी व्यक्ति को मौत तक भी ले हो गया निरासा भी हो गया यहां पर उप्रोक्त सभी हैं तो सभी worklessness hopelessness और helplessness अब यहां पर आप एक्समेंद देख लेएं कि आत्मत्या अर्था suicide में विक्ति आपने जीवन को स्वता समाप्त कर देता है क्या करता है जो विक्ति होता है वो अपने जिवन को सुता समाप्त कर नाकाबिल यह सबी आत्मत्य के करणों में आते हैं तो चलिए हम नेक्सट कोशन देखते हैं आपे कोशन नमर फाइब वे आपकी स्क्रीन पर पढ़ने कोशन को कैसे से वेन आप्लाइंट मेंस अप स्टोरी टू फिल इन दी ब्लैंक इस पेसेज आप मेमोरी इडिज नोन आज किस करें क्या होगा इसका राइट अंसर पढ़ें अच्छे से कोश्चन को पहले पढ़ने उसके बाद आंसर दें फिल इन दी ब्लैंक स्पेसेज आप मेमोरी इडिज नोन आज काजाजनी कि जव कोई रोगी अपनी याददास्थ को रिखत स्थानों को भरने इन कहानियां बनाता है तो ऊसे क्या गाजाता है क्या होगा इसका राइट आंसर आपका T देखते हैं कि जब कोई रोगी अपने अधास को भूल जाता है और उसको भरने के लिए वह बाते बनाता है तो उसे कालपनी गटनाए कहा जाएगा जब कोई रोगी अपनी अदस्त को भूल जाता है और उसको भरने के लिए कई प्रकार की बाते बनाता है तो उसे काल्पनिक गटनाई का जाएगा चलिए हम नेक्स कोशन देखते हैं आपे बताएं क्या होगा इसका राट है यह इस्मती विकार है यह प्रसेप्शन है थोट है judgment है क्या है यह तो देखें यहां पर आपसन बी राइट होगा thought ठीक है thought आपसन बी आपका right है delusion is a disorder of thought ठीक है आपसन बी आपका right होगा यहां पर देखें लिते हैं explain कि भ्रहम एक गंभीर मांसिक बिमारी होती है जो आपका भ्रहम है वह एक प्रकार का मांसिक रोग है वह एक गंभीर बिमारी है इसे psychotic thought को प्रवाइद करता है किसको प्रवाइद करता है मनुस्सके सोच जो होती है on कि अधारीद होती है मतलब को चीज नहीं होती है वह उसे हकीकत मान लेता है ठीक है सोचने मतलब सोचना थौट करना इमेजिन करना कल्पना करना ठीक है तो चलिए नेक्ट कोशन देखते हैं यहां पर कोशन नमबर सीवन आपकी स्क्रीन पर प्रणे कोशन को चैसे यहां पर क्या होगा इसका राइट अंसर पॉंट सारेडिक मांसिक और समाजिक कल्यान की स्थिति और किसी भी प्रकार की विमारी नहीं है उसे क्या का जाता है अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट अंसर गेस करें आपकी स्क्रीन पर रहें तो दिखिए यहां पर आपसट डी आपका राइट होगा आपसट डी राइट होगा है फिस्वास्त अब यहां पर आप एक्स्ट्रेन की स्थिति जिसमें किसी भी प्रकार की विमारी नहीं है उसे क्या पूर्ट शारीदिक मांसिक और समाजिक करलाड किसी ती जिसमें किसी भी प्रकार की बिमारी नहीं है उसे स्वास्त का जाएगा तो चलिए हम यहाँ पे नेक्स कोशन देखते हैं कोशन नमबर एट है आपके स्क्रीन पर पढ़ें कोशन को चैसे अच्छा कोशन है ठीक है और विजुल हलुशने शन और चीन इंदी लेशन आज और यलेशन दो इके दृष्ट मति भर्म की च्छती किसमें देखा जाता है बताएं क्या ओगे इसक नेट आर प्सशने संदे स्क्रीन पर फूरड विजूल हलुशने भरभा प्सक्रीन जोखी आर सीन इन दी लेशन आफ तो देखें यहाँ पर आपसन भी आपका राइट होगा टेंपोरल आपसन भी आपका राइट है टेंपोरल का जारे कि दरेश्ट मति ब्रहम छती किसमें देखा जाता है तो यहाँ पर देखें टेंपोरल लोब में देखा जाता है ठीक है आपसन भी आपका राइट होगा और दिख जाती है। मति ब्रह्म के इस प्रकार के व्यक्ति उन चीजों को देखते हैं। जो वहां है ही नहीं ठीक है यह उन चीजों को देखते हैं देखनी कोशिश करते हैं जो वहां पर हकीकत में होती ही नहीं है ठीक है इसमें आवास्तविक घटना है इसमें आवास्तविक वस्तवें द्रस्टी पैटर्न लोग या रोशनी दिख सकती है जैसे व्यक्ति किसी ऐस यहांतों में देख सकता है जो वास्थोमें वहां पर नहीं है से लोग या पर रोषनी लोगों को देख सकता है कि कई लोग खड़े है यहां पर ठीक है रोषनी भी देख सकता है जैसे कि किसी ऐसे व्यक्ति को या फिर रोसनी को देख सकता है जो रियल्टी में वहां पर होती ही नहीं है तो इसे द्रेश्ट मतिवरम का जाएगा तो चलिए हम अब यहां पर एक्स्प्ली जगह आपके राइट होगा ओपन प्लेसे खुली जगह अब यहां पर एक्स्प्लेन देखते हैं एक चिंता का विकार है जो खुले स्थानों या फिर इस थानों के डर के कारण लोगों के लिए घर से चले जाने चले जाने में कटनाई पैदा होती है इस विकार में व्यक्ति उन जगों पर जाने से बचता है इस प्रकार में जो इस प्रकार में जो डिस और रहे इस में व्यक्ति क्या होता है कि उस जगह पर जाने से बचते हैं तो यह जाने से क्या पूचें होता है कि उस जगों में जाने से ऑपने आपको बचाओ करते हैं तो जली हम नेक्स कोशन के नबर ते 고양ज को ठी़ा यांश्यों आपको आपको बना सफ्रेँन के कई? कई बार आपने पढ़ा होगा सी जोफ्रेनिया अब सीजोफ्रेनिया आपको बताना है क्या होगा इसका राइड आंसर देखें सिंपल कोईस्चन सीजोफ्रेनिया सब्सक्राइड किस ने दिया था ठीक है अभी तक तो आपने पढ़ा होगा कि सीजोफ्रेनिया क्या है बट य यूलर आपसन यहां पी आपका राइटर सीजोफ्रेणिया जो सब्सक्राइब देख लें कि सीजोफ्रेणिया एक मांसिक विकार है जिसमें आसमान विवहार अजीब भासड और वास्तिक्ता को समझने की छमता में कमी हो इसे सीजोफ्रेणिया जाता है और जो सीजोफ्रेणिया सब्सक्राइब ब्ली यूलर ने दिया ता या गड़ा था ठीक है अब हम यहां पर कोशन देख लेते हैं नेक्ट कोशन है मारा कोशन नमबर 11 आपके स्क्रीन पर पढ़े कोशन को जैसे उसके बाद आंसर दें क्या हो जा सकता है कोशन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें अच्छे से पढ़ने पहले उसके बाद यांसर दें जल्द बाजी बिल्कुल भी मत करें विच सिंटा के रोगी ठीक है जो रोगी चिंता कर रहा है उसमें कौन सा लच्छाड नहीं देखा जाता है ठीक है चिनता ग्रस जो रोगी होता है उसमें हलुसिनेशन का लच्छाड नहीं दिखा देता है बाकी आपको यह सारे लच्छाड दिखाए देंगे नर्वस विहवियर ठीक है परेशानी भरा विवहार करेगा चिंतित रहेगा ठीक है वरी होगा रेश्ट लेस्न होगा व्यक्रता अर्था बे लोगी में नहीं देखा जाता है ठीक है है जो चिंता से ग्रश्ट रोगी होता है उसमें हलुसिनेशन अर्था मती ब्रह्म नहीं देखा जाता है मती ब्रह्म इन सभी से भिन्रोग है जिसमें व्यक्ति को वह अन्वह होता है जो कभी हुआ ही नहीं हो व्यक्ति को वह अन्वह होता है जो कभी हुआ ही नहीं हो या रोग ड्रग की ज्यादा मात्रा लेने से हो सकता है ऐसा जो मती ब्रह्म होता है आपको हलूसिनेशन होता है तो यह इस्तिति कप पैदा होती ज सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं होगी तो आप पढ़ लेंगे तो आप इका फायदा है उसमें एक मांसिक विकार है पता है जिसमें असमान वेवार अजीब भासर और वस्तिता को समझने की चमता में कमी आ जाती जो प्रिया सब्सक्राइब को ब्ले यूलर ने गड़ा था चलिए नेक्ट्स कोशन है कोशन नंबर थर्टी नेप के स्क्रीन पर पढ़े कोशन को एकारो फोबिया इजेक ड्रेट अब सायद दुबारा थर्टी नमर कोशन था बी दुबारा यह जिक पुशन दुबारा फिर से दोर आ गया है तो चलिए पढ़ लेते हैं इसे गारो अब हम यहां पर देखें अगला कोशन देख लेते हैं उसे एक्स्प्लेंट छोड़ देते क्योंकि अभी आप पड़ चुके हैं चलिए यहां पर फोटीन नमर कोशन है अलेगल क्लासिफिकेशन और चिल्ड्रेश बिहाइवियर डैट वाइलेट दी लौ काजा रहे कि बच् अब यहां पर एक्स्प्लेंट देख लें कि कुशूर अपराद बच्चों के वबार का एक वैद अर्थात वर्गी करड़ जो कानून का उलंगन करता है तो यहां पर आप एक्स्प्लेंट देख लें कि कि किसोर अपरादिता जैसे कि किसोर अपराद के रूप में विजाना जैसे किसोर अपराद के रूप में जाना जाता है गैर कानून विभार में नावारिकों अर्थात जो एडॉलेस्ट होते हैं किसोर किसोरियों के रूप में वैदानिक आयू से कम उमर के बच्चे के भाग लेने के क्रिया है अधिकांस कानून प्रडालियों किसोरों से निपटने के लिए विशिष्ट प्रक्रियाओं को निधारित करती है जैसे कि किसोर निरोध केंद्र और अदालते हैं इसके साथ ही या सामानने कि आपरादिक मामलों के लिए किसोर प्रडाली को नागरिक मामलो के रूप में माना जाता है तो देखें आप लाइस्ट कोशन हमारा यह फिप्टी नंबर कोशन पढ़ें अच्छे से इसके डाइंग परसन गोज त्रू अलाब दी फालोइंग इस्टेज एक्सेप्ट एक मरने वाला व्यक्ति निम्लिके सभी चरड़ों से गुजरता है सिव टेनियल हो गया आपका जो इनकार हो गया और टेट्रेशन Alt को चोड़ कर इनकार दिवस्टयार से कुजरता है वाज को छोड़कर बाकि सभी राइट है यहां पर देखें एक्स्प्रेइन देख लेते हैं कि मरने वाला व्यक्ति संगर से तक्राव को छोड़ कर इनका डिप्रेशन सीवकार से गुजरता है